Okay guys welcome to channel once again this is trade आज पहले अपन थोड़ा सा MTAR टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा सा डिटेल डिस्कशन करेंगे कि स्टॉक्स कैसा है, इसके क्वार्टर रिजल्ट्स किस तरीके से आ रहे हैं और क्या इसका थोड़ा सा कंपनी किस सेगमेंट में काम करती है। और फाइनेंशियल भी देखेंगे, टेक्निकल्स भी देखेंगे, रिजल्ट्स भी देखेंगे, सारी चीज़ें देखेंगे और थोड़ा सा व्यू बनाने की सोचेंगे कि स्टॉक्स लॉन्ग टर्म में किस तरीके से लग रहा है। ओके सो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये कोई स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, ना कोई कॉल या टिप्स नहीं है, ये सिर्फ एक मैं एनालिसिस कर रहा हूँ for the education purpose. Okay so चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। सो फर्स्टली जो MTAR टेक्नोलॉजी है वो ऑलमोस्ट ये कंपनी 1970 में इस्टेब्लिश हुई थी और मोस्टली जो कंपनी का बिजनेस है वो थोड़ा सा न्यूक्लियर स्पेस और aerospace defence and other engineering industry से आता है। जैसे कि न्यूक्लियर में कंपनी काम करती है, जो फाइट फाइटर प्लान वगैरह होती है उनमें काम करती है, और जो इंडिया के जो प्रोजेक्ट्स हैं जैसे G S L V mark three और अग्नि के लिए प्रोग्राम्स बनाती है, एल सी ए के लिए एक्यूटेटर्स बनाती है। ये सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी कंपनी न्यूक्लियर्स के स्पेस में भी काम अच्छे से करती है कंपनी। और जो इसके मेन क्लाइंट्स हैं वो ऑलमोस्ट इसरो है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है और ब्लूम एनर्जी है, राफेल है, डी आर डी ओ है और एल पी एस सी है, इसके अलावा एलविट सिस्टम है और भारत डायनेमिक्स है। तो ये सारे कुछ इनके जो क्लाइंट्स हैं जो कि इनके पुराने क्लाइंट्स हैं जो जो कि इनके साथ काम करते हैं। ओके, अगर बात करें बिजनेस सेगमेंट तो ऑलमोस्ट पाँच छः प्रकार के बिजनेस सेगमेंट से ये लोग जुड़े हैं। पहला सिविलियन न्यूक्लियर स्पेस से आता है और दूसरा डिफेंस एंड एरोस्पेस से आता है और इसके अलावा फिर स्पेस से आता है इनका कुछ बिजनेस, उसके बाद ball screws and roller screws से आता है। ओके, सो ये बनाते हैं ये सारी चीज़ें। और इसके अलावा क्लीन एनर्जी से इनका काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है। और क्लीन एनर्जी इनकी जो पार्टनरशिप है, एक कंपनी है जो मैंने अभी बताया था आपको क्लाइंट में Bloom energy US based company, उनके साथ उनका टाई अप है, उससे ऑलमोस्ट उनका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है। और अदर सेगमेंट में ये थोड़े से पानी वाली चीज़ों के वाटर जेट प्रोपल्सन वगैरह सिस्टम इन इंडिया, तो मतलब पानी वाली चीज़ों के साथ भी जुड़े हुए हैं, वहाँ पे इनकी जो मशीन्स वगैरह होती हैं उनको ये प्रोड्यूस करते हैं। ओके, बात करें इनके कुछ मशीन्स वगैरह की तो एक विकास इंजन जो कि स्पेस लॉन्च व्हीकल्स में काम आता है। इसके अलावा ये क्रायोजेनिक इंजन्स फिर स्पेस लॉन्च व्हीकल्स में काम आता है। इसके अलावा इलेक्ट्रो प्न्यूमेटिक मॉडल्स हैं, ये सैटेलाइट्स वगैरह में काम आते हैं। इस तरीके के कुछ इनकी जो बिजनेस में जो मशीन्स है वो इनकी कुछ इस तरीके की दिखती हैं। और इसके अलावा कैलेंट्रिया वोल्ट और ये थोड़ा सा न्यूक्लियर रिएक्टर में काम आती हैं ये चीज़ें। इसके अलावा actuators for Tejas L C A light combat aircraft जो अपना भारत का है तेजस, उसमें काम आती है ये वाली चीज़ें, ये मशीन। इसके अलावा बेस है ये जो स्क्रू बॉल्स वगैरह भी मैंने आपको बताया था ना, तो उसमें अग्नि प्रोग्राम्स में ये काम आती हैं। सो इस तरीके के कुछ मशीन्स भी ये काम करते हैं और ये बनाते हैं ओके और ये एक मशीन इनकी जो रहती है वो उनकी fuelling machine for head for nuclear reactors ये फ्यूलिंग मशीन होती है जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स में काम आती है ओके इसके अलावा कंपनी के जो की पॉइंट्स है वही मैं आपको बता देता हूँ। जो कंपनी के की पॉइंट्स है तो उनमें जो मतलब रेवेन्यूज़ के बारे में बात करेंगे, कंपनी कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट करती है तो न्यूक्लियर सेगमेंट से कंपनी फोर्टीन परसेंट का रेवेन्यू जनरेट करती है, ठीक है। और इसके अलावा स्पेस एंड डिफेंस से company almost seventeen percent of revenue generate करती है स्पेस एंड डिफेंस से। इसके अलावा जो क्लीन एनर्जी है वहाँ से मैंने आपको बताया सबसे ज़्यादा जनरेट उनका वहीं से होता है, जो वो almost sixty three percent of revenues company generate करती है। वहाँ पे कंपनी मैन्युफैक्चर करती है power units, specifically hot boxes and supplied prototypes जो हाइड्रोजन बॉक्स एंड इलेक्ट्रोलाइजर, ये सारी चीज़ें कंपनी वहाँ पे मैन्युफैक्चर करती है। इसके अलावा प्रोडक्ट एंड अदर्स होता है, वहाँ से उनका छः परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है। तो ये तीन चार चीज़ों से इनका मोस्टली रेवेन्यू जनरेट हो जाता है ओके। जो आपको जो मैं क्लीन एनर्जी के बारे में बता रहा हूँ वो ऑलमोस्ट ब्लूम एनर्जी है जो उनके क्लाइंट्स में आती है, वो उनकी यूएसए के साथ जो कंपनी है उनके साथ उनका टाई अप है और वहाँ से उनका सिक्सटी थ्री परसेंट उनका रेवेन्यू जनरेट होता है। तो मोस्टली सारा ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू उनका वहाँ से आता है। और जो कि ब्लूम एनर्जी काफ़ी बड़ी कंपनी है और वो ऑलमोस्ट उन, उनका नासा के साथ भी थोड़ा सा है, मतलब पार्टनरशिप उनका, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये ऑलमोस्ट, क्योंकि इंडिया के अलावा बाहर भी कंपनी काम कर रही है और ऐसे लोगों के साथ मिलकर काम कर रही है जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस है, तो ये एक पॉजिटिव चीज़ हो जाती है कंपनी के ओके। अभी देख लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रेशियोज़ को ओके। सो बात करें कंपनी के मार्केट कैप की, तो वो ऑलमोस्ट पाँच हज़ार चार सौ पचास करोड़ का है, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी में आ जाता है। कंपनी की और कंपनी के अगर देखने जाएँ, पी देखने जाएंगे तो फिफ्टी एट पॉइंट फाइव का है, जो कि इंडस्ट्री पी सैंतीस पॉइंट चार का है। सो थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है यहाँ पे कंपनी, थोड़ा सा ओवर वैल्यूड दिख रही है यहाँ पे। और इसके अलावा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड में फिफ्टीन पॉइंट सेवन परसेंट का है, जो कि न्यूट्रल है और न्यूट्रल टू पॉजिटिव मान सकते हैं। रिटर्न ऑन equity eleven point nine percent का, ये थोड़ा सा वीक है, इसको थोड़ा सा वीक मान के चलेंगे अपन। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये अपन का फिफ्टीन पॉइंट सेवन परसेंट है ही। E P S thirty point three पे है, जो कि ठीक ठाक है और न्यूट्रल बोल सकते हैं। और net profit company sixty point nine crore कर रही है और कंपनी के पास डेट एक सौ चौंतीस करोड़ का है, तो ऑलमोस्ट डेट फ्री से लेके ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट टू फाइव के डेट पे ये कंपनी चलती है, जो कि अभी एक्सपेंड कर रही है, तो थोड़ा सा इनको अपना पैसा इधर उधर यूटिलाइज करना पड़ता है ओके। सो इतना कुछ खास प्रॉब्लम की बात नहीं है, तो यहाँ पे कंपनी ठीक लग रही है, न्यूट्रल टू पॉजिटिव लग रही है। अगर कंपनी आगे चल के धीरे धीरे ग्रो करती है तो ये सारी चीज़ें टेक केयर हो जाएंगी ओके। बात करें अगर इनके डेट और इनके जो इस बार के रिजल्ट्स वगैरह आए थे उनकी बात करें, सो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट दिसंबर 2021 में उन्यासी करोड़ से बढ़ता हुआ दिसंबर 2022 में एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास हो गया है, जो कि एक पॉजिटिव होता है। और लगातार कंपनी का ग्रोथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बढ़ता जा रहा है। जून 2022 में एक छोटा सा डिप देखने को मिला था, उसके बाद ऑलमोस्ट कंपनी ने रिकवरी ठीक ठाक की है। बात करें एबिटा की, तो वो भी ऑलमोस्ट अब उनको बढ़ता हुआ ही दिख रहा है और तेईस चौबीस करोड़ से बढ़ता हुआ ऑलमोस्ट पचास से इक्यावन करोड़ के आसपास पहुँच गया है बेटा। तो ये एक पॉजिटिव हो जाता है। और इसके अलावा नेट इनकम की बात करें तो वो भी अपन को बढ़ता हुआ दिख रहा है। ऑलमोस्ट तेरह करोड़ से ऑलमोस्ट इकतीस करोड़ के आसपास हो गया है दिसंबर 2021 से दिसंबर 2022 में। और जो इस बार के क्वार्टर में भी थोड़ी सी ग्रोथ दिखाई थी कंपनी ने तो 24 करोड़ से बढ़ते हुए इकतीस पॉइंट चवालीस करोड़ के आसपास का आया था, जो कि एक पॉजिटिव हो जाता है। ईपीएस भी कंपनी की बढ़ती हुई दिख रही है, तो इसका मतलब कंपनी अपने शेयर धारकों को पैसा कमा के दे रही है, यहाँ पे ये पता लग जाता है। तो 8.03 से क्वार्टर क्वार्टर 10.22 पे आया और वैसे 4.32 से बढ़ता हुआ 10.22 पे आया, तो ये एक पॉजिटिव हो जाती है। सो फाइनेंशियल फ्रंट पर रेवेन्यू अच्छा कर रहा है कंपनी का, एबिटा ठीक है, ग्रोइंग स्टेज पे है, नेट इनकम कंपनी करती बढ़ बढ़ाती जा रही है, ईपीएस कंपनी का ठीक ठीक आ रहा है और return on capital, return on equity, return capital capital employed company के ठीक है, यहाँ पे न्यूट्रल बोल सकते हो। ओके, कंपनी में देख लेते हैं होल्डिंग किस तरीके की। ओके, बात करेंगे शेयर होल्डिंग के पैटर्न की तो ऑलमोस्ट प्रमोटर मार्च दो हज़ार इक्कीस में फिफ्टी पॉइंट टू फाइव पे थे, जो कि अब घटते घटते ऑलमोस्ट forty seven point one eight पे है। तो प्रमोटर्स अपना माल धीरे धीरे कम करते हुए दिखे यहाँ पे थोड़ा सा, तो जो कि ऑलमोस्ट तीन क्वार्टर से स्टेबल है और उससे पहले थोड़ा सा उन्होंने कम किया है। बात करें एफ I S की तो मार्च दो हज़ार इक्कीस में थ्री पॉइंट जीरो टू से बढ़ते हुए दिसंबर दो हज़ार बाईस में थ्री पॉइंट सेवन नाइन पे आ गए। तो इस क्वार्टर में भी थोड़ी सी मार्जिनली ग्रोथ दिखाई है थ्री पॉइंट वन एट से थ्री पॉइंट सेवन नाइन। बात करें डी I S की तो उन्होंने भी अपना थोड़ा सा मार्जिनली ग्रोथ दिखाई है, ऑलमोस्ट सत्ताईस करोड़ या अट्ठाईस करोड़ से थोड़ा सा बढ़ के आया है इस बार का फिगर। बात करें पब्लिक होल्डिंग्स की तो बाईस पॉइंट अट्ठावन से बीस पॉइंट बहत्तर पे आ गई है, तो ये भी थोड़ी सी अपन को घटती हुई दिख रही है। तो ये भी अपन को थोड़ी सी घटती हुई दिख रही है, इसका मतलब रिटेल का पार्टिसिपेशन थोड़ा सा कम हो रहा है। वहीं एफ I S और D I S neutral to positive बने हुए हैं और प्रमोटर ने लास्ट तीन क्वार्टर से तो कुछ ज़्यादा हरकत की नहीं है, इसके पहले मार्क उन्होंने अपना माल थोड़ा सा निकाला हुआ है। ओके, सो शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है, ऑलमोस्ट न्यूट्रल टू पॉजिटिव बना हुआ है। ओके, तो बात करें अगर प्रोज एंड कॉन्स की तो परफॉर्मेंस पे कंपनी ऑलमोस्ट न्यूट्रल है और वैल्यूएशन में कंपनी थोड़ी सी निगेटिव है बिकॉज जीरो बता रहा है, यहाँ पे ओवर वैल्यूड दिखा रहा है। ग्रोथ कंपनी में ठीक ठीक है, थ्री पॉइंट सेवन है तो एवरेज है, प्रॉफिटेबिलिटी ठीक है कंपनी की, हाई पे है और एंट्री पॉइंट कंपनी का थोड़ा सा ओवर प्राइस दिखा रहा है, तो अपन वेट करेंगे किसी डिप पे। ऑलमोस्ट अगर लॉन्ग टर्म के लिए सोचना है थोड़ा सा डिप का वेट करेंगे एंड देन कंपनी में हिस्सेदारी कर सकते हैं। ओके, हंड्रेड परसेंट एनालिसिस को सजेस्ट करते हैं और बताते हैं कंपनी आने वाले फ्यूचर में अच्छा कर सकती है। ओके, बात करें वन मंथ की तो कंपनी ने ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के रिटर्न दिए, एक साल में कंपनी ने चार माइनस चार परसेंट रिटर्न दिए और बात करें पाँच साल की तो कंपनी में ऑलमोस्ट सिक्सटी थ्री परसेंट के रिटर्न जनरेट किए। ओके, सो अब बात कर लेते हैं कंपनी के ऑलमोस्ट टेक्निकल्स पे। तो टेक्निकल्स में मैंने इसको दो तीन वीक से लगातार डिस्कस कर रहा हूँ। सो ये कंपनी थोड़ा सा रिवाइंड कर रही है, ऊपर जाने के लिए तैयार हो रही है ऐसा लग रहा है। तो जब भी कंपनी अठारह सौ के ऊपर एक क्लोज करती है डेली क्लोज, देन ये next eight to ten percent के स्विंग के लिए फोकस में रह जाएगी। और कभी भी डिप पे ऑलमोस्ट पंद्रह सौ के आसपास मिलती है, चौदह सौ, पंद्रह सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ के आसपास तक मिलती है, कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। पंद्रह सौ, तेरह सौ के आसपास तक कंपनी मिलती है तो उसको फोकस रख सकते हैं। सिक्सटीन हंड्रेड तक अभी अगर, और कभी भी स्विंग पर्पज़ के लिए ऑलमोस्ट कभी भी अगर आपको नीचे डिप पे मिलती है पंद्रह सौ पचास, सोलह सौ के आसपास तो फोकस में रहनी चाहिए। अदरवाइज एटीन हंड्रेड के ऊपर अगर क्लोज करती है एक दिन, देन इसको एट टू टेन परसेंट के स्विंग के लिए फोकस में रख सकती है। ये कंपनी आने वाले समय में अच्छा कर सकती है, ऐसा टेक्निकल्स के बेसिस पे लग रहा है, बिकॉज ये एक चैनल में कंपनी चल रही है काफ़ी दिनों से, जब भी इसको तोड़ के निकलेगी ऑलमोस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपन को ऑलमोस्ट टू हंड्रेड पॉइंट्स का अपसाइड देखने को मिलना चाहिए कंपनी में। ओके, सो टेक्निकल्स में कंपनी अच्छी लग रही है, फाइनेंशियल कंपनी एवरेज है, एवरेज टू न्यूट्रल है, और फ्यूचर कंपनी का थोड़ा सा ब्राइट लग रहा है, तो इसलिए इस कंपनी फोकस में रख सकते हैं for the study purpose. Okay, so that's it today video अच्छा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं तब तक के बाय, सी।